हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है dr tarun और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, वीडियो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, लेकिन मैंने इसको बहुत ही आसान तरीके से बनाया है आप सभी दोस्तों के लिए। यहाँ पे आज मैं आपको बताऊंगा wheat allergy के बारे में कि क्या होती है, कैसे होती है, क्या सिम्टम्स आते हैं, आपको क्या खाना चाहिए, क्या पॉसिबल ट्रीटमेंट है। तो टॉपिक एंड ये जो डिजीज़ है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, बट आसान भाषा में मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। तो wheat allergy, गेहूं से जिन लोगों को एलर्जी है, रोटी से जिन लोगों को एलर्जी है, या फिर जिसके अंदर गेहूं की मात्रा है उसको खाने से पेट के अंदर खास करके परेशानी हो रही है, तो उसके लिए ये वीडियो है। तो wheat allergy जनरल टर्म में इसको हम बोलते हैं सीलिएक डिजीज़। एक तरह का इम्यून रिएक्शन होता है, खास करके हमारी बॉडी के अंदर जब ग्लूटेन जाता है। ग्लूटेन क्या है? ग्लूटेन एक तरह की प्रोटीन होती है। कुल मिला के हमारी बॉडी के अंदर जब भी ग्लूटेन जाएगी तो हमारी इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्स करती है, उसका रिएक्शन होता है। तो ग्लूटेन एक तरह की प्रोटीन होती है जो कि पाई जाती है गेहूं में, जौ में और राई में। तो गेहूं के अंदर सबसे ज़्यादा ही पाई जाती है, ठीक है। और भी चीज़ें हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा पाई जाती है, बट गेहूं से बनी हुई चीज़ें ज़्यादा यूज़ होती हैं, आप जानते हैं। रोटी भी अधिकतर उसी की बनती है, बिस्किट के अंदर गेहूँ है, बहुत सारी चीज़ों के अंदर गेहूँ की मात्रा होती है जिससे पेशेंट खाता है और उसकी कंडीशन ख़राब हो जाती है। तो कुल मिला के जब भी हमारी बॉडी के अंदर ग्लूटेन जाएगा, ये प्रोटीन जाएगी, तो हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, जो पेट में आंत है, हमारी छोटी आंत है, उसमें इन्फ्लामेशन होती है, रिएक्शंस होती हैं, उसकी वजह से पेशेंट को सिम्टम्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो पेशेंट को कौन-कौन से सिम्टम्स आ सकते हैं, खास करके उसको पेट में दर्द रहेगा, पेट के अंदर डिस्कम्फर्ट रहेगा, पेट के अंदर बेचैनी रहेगी, पेट के अंदर ब्लोटिंग रहेगी, मतलब पेट फूल जाएगा, पेट के अंदर गैस बहुत ज़्यादा बनेगी। पेशेंट को डायरिया भी हो सकता है, उसको कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, मतलब कि खाने के बाद लूज मोशन भी हो सकते हैं और कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। पेशेंट की भूख धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाती है जब उसके पेट के अंदर समस्याएं रहनी शुरू हो जाती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में इन्फ्लामेशन हो गई है, सूजन आ गई है, उसकी वजह से पेशेंट खाना कम खाता है, जिसकी वजह से उसका वेट भी घटता है, उसको नॉज या वॉमिटिंग की सेंसेशन रहती है, जी कच्चा रहता है, कई बार उल्टी आ जाती है। पेशेंट का वेट घट रहा है तो वो धीरे धीरे करके कमज़ोर हो रहा है, वीकनेस उसके अंदर आ रही है, एनीमिया के सिम्टम्स आने लगे हैं, खून की कमी हो गई है और उसको चलने में सांस भी फूलने लगा है, पेशेंट देखने में पतला हो गया है। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे सिम्टम्स होते हैं सीलिएक डिजीज़ के, या फिर जिनको wheat allergy है। तो आपके घर में या आपके आसपास कोई ऐसा बच्चा है या ऐसा कोई व्यक्ति है जिसके पेट में बहुत लंबे समय से दर्द है, जनरली पेन किलर की मेडिसिन खिला देते हैं तो उसको थोड़ा आराम हो जाता है, बट पेशेंट को पूरा डायग्नोस नहीं हो पा रहा है तो उसको डायग्नोस करना बहुत ज़रूरी है। जनरली डायग्नोस में हम एलएफटी करवा लेते हैं, लीवर फंक्शन टेस्ट करवा लेते हैं, अल्ट्रासाउंड करवा लेते हैं, सोनोग्राफी जिसको बोला जाता है, तो उसमें अधिकतर चीज़ें नॉर्मल ही मिलती हैं कि जी आंत में थोड़ी सूजन है, उसके अलावा और पता नहीं लग पाता है कि Wheat से एलर्जी है। उसको पता लगाने के लिए अब हम कौन से टेस्ट करवाएंगे, तो Wheat allergy को डायग्नोस करने के लिए, पता लगाने के लिए दो तरह के टेस्ट कराए जाते हैं, जिसमें आप ह्यूमन ल्यूकोसाइट एंटीजन जिसको H L A D Q two और डी क्यू एट, ये दो तरह के टेस्ट करवाए जाते हैं, जिनकी कीमत तीन हज़ार से लेके पाँच छः हज़ार तक अलग अलग शहरों में हो सकती है। तो इनसे आसानी से डायग्नोस हो जाता है कि आपको Wheat से एलर्जी है। ये टेस्ट और भी चीज़ों में पाए जाते हैं पॉजिटिव, जहाँ पे ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है। तो पेट के अंदर चल रही बहुत सारी समस्याएं हैं आपकी और बहुत लंबे समय से हैं, रिपोर्ट्स के अंदर कुछ ज़्यादा आता नहीं है, तो तुरंत गैस्ट्रोलॉजिस्ट से मिलके आप अपनी जांच करवा लीजिए। वो आपको बताएंगे कि आपको जांच करवानी है, जिससे पता लग सके कि आपको गेहूं से एलर्जी है, आपको रोटी से एलर्जी है। चलिए अब मेन चीज़ आती है जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करती है कि हम क्या खाएं जब हमें गेहूं से ही एलर्जी होगी, तो हम किन किन चीज़ों को खाएं। तो ये भी काफ़ी कॉम्प्लिकेशन वाली चीज़ें होती हैं, क्योंकि एक मेन चीज़ है जो कि सभी के घर में इस्तेमाल होती है और दिन में दो से तीन बार इस्तेमाल होती है, गेहूं का आटा, ठीक है, जिससे रोटियां बनाई जाती हैं। तो उसकी जगह पे आप पेशेंट को क्या खिलाया जाए, तो यहाँ पे मैं तीन चार चीज़ें बताऊंगा जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ, इसमें मल्टीग्रेन वाले आपने देखा होगा कि मल्टीग्रेन के लिए काफ़ी लोग सजेस्ट करते हैं कि मल्टीग्रेन वाले आप आटा यूज़ कर लीजिए। आप ऑनलाइन देखेंगे तो मल्टीग्रेन आपको ऑनलाइन में मिल जाएगा। मल्टीग्रेन का मतलब है कि उसके अंदर बाजरा भी है और चावल भी है, सोया भी है और उन्होंने उसमें गेहूं भी डाला हुआ है, जिससे पेशेंट की हालत ख़राब हो सकती है। मल्टीग्रेन आपको इस्तेमाल नहीं करना है। आप जाएंगे या अगर आप देखेंगे अमेज़ोन पे या किसी भी वेबसाइट पे देखेंगे तो आपको नीचे कमेंट्स में खुद देखने को मिलेगा कि वो फ़ायदेमंद नहीं है, वो नुकसानदायक हो सकता है। तो आपको ऑनलाइन जो मल्टीग्रेन्स हैं उनको इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। आपको आटा, मेन चीज़ है आटा, तो आपको बाजरे का आटा इस्तेमाल करना है, चावल का इस्तेमाल करना है, मक्का का आटा आप इस्तेमाल कर सकते हैं और सोया आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके अंदर ग्लूटेन की मात्रा नहीं है, जो कि किसी को भी नुकसान नहीं देगी, तो आप इनको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। और भी क्या क्या चीज़ें हैं, क्या डाइट प्लान हो सकता है, वो आप वीडियो लगातार में देखते रहिए। खाने पीने में आप जो है दूध से बने हुए जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो दूध है, पनीर है, मक्खन है, दही है, मट्ठा है, ये सब आप पेशेंट को दे सकते हैं। इसके अंदर कोई भी ग्लूटेन की मात्रा नहीं है। पेशेंट का पेट आप कोशिश कीजिए चावल से भरने की, आलू से भरने की, आलू के चिप्स भी आप पेशेंट को खिला सकते हैं। मैदा एक बहुत कॉमन चीज़ है कि मैदा से बनी हुई चीज़ें हम खिला सकते हैं या फिर नहीं। तो दोस्तों मैदा को नहीं खिलाना है, मैदा काफ़ी ख़तरनाक है। मैदा के अंदर ग्लूटेन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। गेहूं से भी ज़्यादा ग्लूटेन की मात्रा मैदा के अंदर होती है, बहुत ज़्यादा हाई रिच उसके अंदर ग्लूटेन की मात्रा पाई जाती है, बहुत प्रोटीन होता है उसके अंदर, तो मैदा आपको नहीं देना है। नेक्स्ट है दोस्तों इसमें सूजी, तो आपको सूजी भी इस्तेमाल नहीं करनी है। जैसे आप जानते हैं सूजी का हलवा भी बनता है, तो आपको पेशेंट को वो भी नहीं खिलाना, उसके अंदर भी ग्लूटेन की मात्रा पाई जाती है। इसमें आता है दोस्तों बेसन, तो बेसन एक बहुत कॉमन सी चीज़ है, तो बेसन आप पेशेंट को दे दीजिए, कोई समस्या नहीं है। उसका चिल्ला बना के आप दे दीजिए, चिल्ला आप जानते होंगे सभी लोग, उसको आप बना के दे दीजिए, क्योंकि हमें पेशेंट का पेट भरना है, गेहूँ खिलाना नहीं है, तो इन्हीं सारी चीज़ों से काम चलाना पड़ेगा कि कभी चावल खिला दिए, कभी चिल्ला खिला दिया, कभी मल्टीग्रेन वाला खुद से बनवा के मल्टीग्रेन वाला जिसके अंदर गेहूं की मात्रा आपको नहीं डालनी है, ठीक है, वो वाला आटा खिला दिया, उसकी रोटी बना के आपने खिला दी, तो इसी तरीके से पेट भरना है। डेयरी प्रोडक्ट्स मैंने आपको बता दिए हैं कि वो सारे आप खिला सकते हैं पेशेंट को, कोई भी समस्या नहीं है। नेक्स्ट आता है दोस्तों उसमें कि हम उसको फ्रूट्स कौन कौन से खिला सकते हैं, फल कौन कौन से खिला सकते हैं। तो सिंपली फलों में आप सारे ही फल उसको आप खिलाइए, किसी के अंदर भी ऐसी ग्लूटेन की मात्रा नहीं है। खास करके सिट्रस फ्रूट्स आप खिलाइए जो खट्टे फल होते हैं। इसमें आप केला, सेब, संतरा, खरबूजा, तरबूज, खीरा, ककड़ी, इन सारी चीज़ों को आप खिलाइए। सब्जी की बात होती है तो दोस्तों इसमें सब्जी भी आपको सारी खिलानी है पेशेंट को। मूली, गाजर, गोभी, प्याज, मशरूम, हरी फली, भिंडी, लौकी, आलू, इन सारी सब्जी को आप खिला सकते हैं। कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा हरे पत्तेदार सब्जी खिलाने की। ये हो गया दोस्तों खाने का। अगर कुछ चीज़ रह गई है तो आप नीचे पूछ सकते हैं कि ये यूज़ कर सकते हैं या फिर नहीं। तो इस तरीके से आप उसको थोड़ा मैनेज करके आप चलिए, जिससे कि उसका वेट ना घटे, उसका पेट भर जाए, ठीक है। क्योंकि ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम होती है, इसको मैनेज करना काफ़ी मुश्किल होता है। और ट्रीटमेंट के मामले में आप जानते हैं इसका कोई भी ऐसा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है। इवन होम्योपैथी, आयुर्वेदिक और एलोपैथिक में भी इसका ट्रीटमेंट नहीं है। बट कुछ पेशेंट हैं जो कि काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं अगर आप उसका होम्योपैथी ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं या फिर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो मेरी यही राय है आपसे, अगर आपने एलोपैथिक डॉक्टर्स को दिखा लिया है तो आप अपने नज़दीकी जो भी आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक डॉक्टर हैं आप उनको दिखाइए। लगभग छः से एक साल तक आपको ट्रीटमेंट करना पड़ सकता है, बट ये प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी अगर आप होम्योपैथी ट्रीटमेंट अगर आप कंटिन्यू में करते रहे, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे मेडिसिन है जो कि पेशेंट के सिम्टम्स देख के पेशेंट की कंडीशन को बिल्कुल ठीक कर सकती है। पेशेंट को बीच बीच में आप गेहूं की चीज़ें, आप रोटी वगैरह दे सकते हैं, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। बीच बीच में आप थोड़ी थोड़ी करके आप उसको देते रहिए, जिससे कि बॉडी उसको धीरे धीरे करके एक्सेप्ट करना शुरू कर ले। पेशेंट को प्रॉपर एक्सरसाइज भी आप ज़रूर करवाइए, ठीक है। तो ये है दोस्तों वीडियो Wheat allergy के लिए। होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन हैं जो कि पेशेंट को साइन एंड सिम्टम्स के हिसाब से पूरी डिटेल उसके लेके दी जाएगी, तभी पेशेंट ठीक हो पाएगा। तो किसी भी तरह की ट्रीटमेंट के लिए दोस्तों दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, हम सभी तरह का ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.